है और फिक्स वन फ्लास एट फोर्वाडिंग ऑल कॉल्स प्रॉल्लेम नंद्सकार दोस्तों स्वागर है अब सभिका तICK राची डुप चैनल पर तो दोस्तों अगर आपको यह प्रॉब्लेमettes है ठीक है वीडियो को आन तक देखेंगे दोस्तों मैं आपको इसके reason बताऊंगा कि यह problem किस वज़़े से आ रहा है और केसे आपका problem solved होगा ठीक है यहाँ दोस्तों forwarding all calls का मतलब जो है आपकी call forward हो रहा है ठीक है इसका simple यही एक मतलब है तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं मे से आपका problem solve होगा वीडियो शुरू करने से पहले बस जाके चैनल को सब्सक्राइब करना है बेल आइकोन को क्लिक करना है ताकि आपको latest update मिल सके और अगर आप online पैसा कमाना चाहते है जो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको link मिल जाएगा तो चलिए दोस्तों वीडियो बता रहता हूं कि यहाँ पर problem क्यों आ रहा है forwarding all calls तो दोस्तों मान लेजे by any chance या फिर गलती से mistakenly ठीक है भाई mistakenly यहाँ अगर आपने on कर दिया है अपने call forward को तो सारे call जो हो forward होते रहेगा आपको एक भी call यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा आपके mobile पर आपके number पर ठ पिर खुद आप on कर देते हैं गलती से तो अभी दोस्तों आपको यह problem हो सकते हैं तो जब call forwarding on हो जाते हैं तभी हमें यह problem देखने को मिलते हैं तो क्या करना है आपको select करना है calling accounts उसके बाद call forwarding उसके बाद voice एंड यहाँ पर जाके आपको always forward में क्लिक करना है और इस number को delete कर देना है और last में आपको turn off कर देना है turn off करते ही आपका problem हो जाएगा instantly यहाँ पर देख सकते call forwarding नहीं है ठीक है always forwarding call यहाँ पर गयाव हो चुका है तो इस तरीके से दोस्तों आप इस सेटिंग को बन करके अपना problem solve कर सकते हैं अगर आपको कई भी यह problem आते हैं तो बस दोस्तों यही यह problem ठीक है इसको बंद करने से आपका काम बन जाएगा अगर आप इसको बंद कर नहीं पा रहा है तो दोस्तों आप अपने mobile को restart करें और setting पर जाके आप अपने network setting को reset किजिए system पर क्लिक किजिए reset option पर जाएए और इस वाले option को क्लिक किजिए and reset setting पर क्लिक करके reset कर दीजिए setting को और उसके बाद जाएए उपर में apps and notifications उसके बाद search किजिए आपको यहाँ पर phone service option मिल जाएगा see all apps पर भी जाके आपको यह option मिल जाएगा storage पर जाएए clear storage पर क्लिक किजिए ok कर दीजिए और उसके बाद mobile को restart करते हुए जाएए और थोड़ा सा wait करके आप disable कर दीजिए problem solve हो जाएगा ठीक है तो यह है दोस्तों इसका solution अमीड करते आपको यह वीडियो पसने होगा thanks for watching